Welcome to Sourav Samajik all rounder channel. Sourav Samajik all rounder channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है।
अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी नहीं दबाए हैं तो सब्सक्राइब करके घंटी दबाना ना भूलें।
तो ये आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो पलक झपकते ही आपको याद हो जाएंगे।
चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो परीक्षा में बार बार पूछे जाते हैं और आपको रटने की जरूरत नहीं पड़ेगी और आपको तुरंत भी याद हो जाएंगे। गांधी जी ने सविनय सविनय अवज्ञा आंदोलन क्यों शुरू किया था? सविनय अवज्ञा आंदोलन महात्मा गांधी के नेतृत्व में 1930 में चलाया गया। यह 12 मार्च 1930 ईस्वी को गांधी जी के दांडी मार्च से आरंभ हुआ था। यह आंदोलन निम्नलिखित उद्देश्य लेकर चलाया गया था। अंग्रेजी सरकार की दमनकारी नीतियों का विरोध करना, ठीक है, पहला हो गया था। इसका पहला पॉइंट बाय पॉइंट लिखिएगा, आपको फुल में फुल अंक मिल जाएंगे, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। इस चैनल के माध्यम से अगर आप पढ़िएगा तो आप अच्छे अंक से पास कर जाइएगा। 1928 ईस्वी में साइमन कमीशन भारत आया। इस कमीशन ने इस कमीशन ने इन भारतीयों के विरुद्ध बावजूद के विरोध बावजूद अपनी रिपोर्ट प्रकाशित कर दी। इससे भारतीयों में असंतोष फैल गया, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। उसके बाद है, सरकार ने नेहरू रिपोर्ट की शर्तों को भी स्वीकार नहीं किया। गांधी जी ने सरकार के सामने कुछ शर्तों रखी, परंतु वह वायसराय ने इन शर्तों को स्वीकार नहीं किया। इसके विपरीत सरकार ने अपनी दमनकारी नीति जारी रखी जारी रखी। उदाहरण के लिए साइमन कमीशन, ध्यान दीजिएगा, उदाहरण के लिए साइमन कमीशन साइमन कमीशन का विशेष करने वाले, ठीक है, साइमन कमीशन का विशेष करने वाले भारतीयों पर भीषण अत्याचार किए गए। इस परिस्थितियों में गांधी जी ने सरकार के विरुद्ध सविनय अवज्ञा आंदोलन शुरू कर दिया था। सरकार ने अन्याय पूर्ण कानूनों को विरोध किया, जैसे अंग, अंग्रेजी सरकार ने लोगों द्वारा नमक बनाने पर रोक लगा दी थी और नमक पर कर भी लगा दिया था, कर यानी टैक्स लगा दिया था। इसका साधारण जनता पर प्रभाव पड़ा। गांधी जी सरकार ने इस कानून तथा ऐसे अन्यायपूर्ण कानून का विरोध करना चाहते थे। वह सरकार को दिखाना चाहते हैं थे कि जनता उसके किसी भी गलत का कानून का पालन नहीं करेगी। तीसरा पॉइंट ये था, राष्ट्रीय आंदोलन में जनसभा का अधिक से अधिक, जनसाधारण का अधिक से अधिक सहयोग प्राप्त करना। गांधी जी ने जनसाधारण की व्यक्तियों को समझते थे। वह जानते थे कि आम जनता के सहयोग के बिना कोई भी आंदोलन सफल नहीं हो सकता है। फिर यह राष्ट्रीय आंदोलन के सशक्त बनाने तथा अंग्रेजी सरकार को झुकाने के लिए सशक्त भारतीय जनता सहयोग आवश्यक था। सविनय अवज्ञा आंदोलन द्वारा गांधी जी समस्त जनता की भारतीय आंदोलन में शामिल करना पड़ा था। चौथा पॉइंट था सविनय अवज्ञा आंदोलन में राष्ट्रीय आंदोलन के विकास पर प्रभाव, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। सविनय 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 अवज्ञा आंदोलन वास्तव में भी उस समय तक का सबसे बड़ा जनसंघर्ष था। इस आंदोलन में देश के सभी भागों तथा सभी वर्गों के वर्गों ने बढ़ चढ़कर बढ़ चढ़कर भाग लिया। लोगों ने बड़ी संख्या में जेल यात्रा की, परंतु सरकार आगे झुकने घुटने टेक टेकने से इनकार कर दिया। यद्यपि 1930 में यह आंदोलन समाप्त हो गया था तो यह स्वतंत्रता सेनानियों का तब तक मार्गदर्शन करता रहा जब तक कि देश स्वतंत्र नहीं हो पाया। तो इसी तरह के और भी वीडियो मिलते रहेंगे। एक चैनल होगा इंग्लिश में मैजिक डॉक्टर, उसे आप सब्सक्राइब करने ना भूलें, क्योंकि वे चैनल आपके लिए संजीवनी बूटी साबित होंगे। वो चैनल अगर आप सब्सक्राइब कर देते हैं तो आपका हर दुख दूर हो जाएंगे।